अलो नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज के इस उडियो में हम बात करने वाले मतलब तीन ड्री मिलें उनकी विनिंग टीम्स देखने वाले बी ओ टी वर्सेस आयंडी की मैच की जैसको मैंने अभी आप आपको हाइलाइट करके दिखा दिया है जैसी के आप देख पार है इन दोनों के बीच लगातार दो मैचे से कुछ घंटों के अंतर से लेकिन हम यह वीडियो दोनों मैचेस के लिए दोस्तों और पहली टीम पहली मैच पर हम क्लिक करेंगे उससे पहले मैं आपको एक चीज दिखा देता हूँ जैसे कि आप देख पार है कहाँ पे देख सकते कितने प्लियर है ग्रांड ड्रीम टीम में खेले हैं दोस्तों और काफी जबदस्त टीम पड़ी है और साथी साथ दोस्तों पॉइंट भी 708 है दूसरी टीम की बात करें तो जो लास्ट वाली टीम थी उस लिए मैं वो टीम नहीं दिखाऊंगा तो सिधे अभी हम चलते हैं आज की जो हम इस वीडियो को बार बात करें उसके पहली मैच पर हमें क्लिक कर लेनी है अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं पर क्लिक किजिए यहापे नीचे ओप्शन दिख रह बी मैं आपको बताऊंगा और कुछ स्टाट्स भी आपको समझाने की कोशिश करूंगा तो दोस्तों अफकोस वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेश्ट जरू करूंगा कि अगर आपने मेरे चाइनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रिस करके अल पर भी क्लिक करना ना बोले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पोश्टे रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे लेकिन मुझे कमेंट ज़रूर दालते रहिए का दोस्तों कि क्या आपने अच्छी खासी क्या अर्निंग किये चलिए माई टीम पर क्लिक करते और पहली टीम को मैं आपको सीधे प्रिवियो करके दिखा देता हूं यहां पर देख सकते हैं इस खौजा को मैंने इस टीम में लिया है आगले दो टीमों में कुछ चेंजेस करने की जरूर कोशिश करूंगा उसके बाद बैटिंग में आप के पास जबसे बैस्ट है आपको जाम वाल लेने के बाद चार ही option बच्टे है और compulsion है आप एक तीन गेन बाज लेना तीन बल्ले बाज लेना एक keeper लेना तो उसके बाद चार ही option बच्टे है और मैंने इस टीम में चार all rounder already ले लिए जैसे कि आप देख पारे जी सिंग को लिया है एशर्मा को लिया है एम तारर को लिय को लिया तो इसके अलाव भी एक दो और option बचे लेकिन अभी हम फुलाल तो उनको शामिल नहीं कर सकते हैं अगली दो टीमों में और भी हम कुछ ना कुछ चेंजेस करने की कोशिश करेंगे काफी जबदस टीम बन रहे है उसके बाद गेनबाजिक की बात करें तो यहां पर अभी तक काफी बढ़िया बैटिंग बॉलिंग केपिंग फिल्डिंग सभी कुछ अच्छा किया है तो इस तर से पहली टीम जो है कि सबसे बेस्ट टीम बनी है मेरी खायल से तो इस टीम को आप ग्रांड लिग के लिए उज़ करेंगे तो काफी बहतर है लेकिन ऐसा नहीं आपको कम आर्निंग होती है लेकिन ग्रांड लिग में अगर सही से टीम बैट जाती है तो आपको काफी जाधा आर्निंग होती है या फिर आप ग्रांड लिग बीजिद चकते है तो इसलिए प्रिफर कर कीजिएगा कि ग्रांड लिग लगाए और अगर उसके बाद आप ल तो मैं इन्हीं दोनों के साथ जाने वाला ऑगर यह दोनों सच में फिर से अच्छे स्क्से ओजाते और हम इनको कप्तान बाते तो बीए पर्संटेज ज्यादा पर्सेंटेज उनको फाइदा होगा हमें नहीं होगा जिसके वाज़ेसे इस तर से करना जरूरी होता है इस टीम को काफी बढ़िया वनिये फिर से कहूंगा ग्राइंड लिक के लिए उसके जगा स्मॉल लिक के लिए भी यूज कर सकते हैं तो इसको टीम को खोच करते हैं और दूसरी टीम में आपको सिधे प्रिव्यू करके दिखा देता हूं जैसे कि आपको कीपिंग में मैंने चेंज कर लिया है जैसे कि आपको अल्रेडी बता चुका था कि दो ओप्षण है और यह दूसरा वाला ओप्षण है एगोश इनका भी परफॉर्मस अच्छा रहा है पहले वाले प्लियर से बढ़िया नहीं रहा है लेकिन अच्छा परफॉर्मस रहा है जरूर आप इनको एक टीम में तो कम एक टीम में नहीं बलके अगर ज्यादा टीम में भी लेना चाहे तो ले सकते हैं उसके बाद बैटिंग में अफकोस यहाप देख सकते हैं मैंने एक ही चेंज किया है हाँ बैटिंग में तीन प्लियर लेने होते हैं के पटेल को मैंने र लेकिन यहां पर एक चेंज में ने किया है सबसे पहले जी सिंग है मेरे पास शर्मा को लिया है एम तारर को ले लिया है और एम आपकी जगा टी थुबानी को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ यह भी काफी जबदस परफॉमस कर रहे हैं और काफी बढ़िया फॉर्म है तो इ इन बाजी की बात करें तो एसकुमार है एसिंग है और ओकुरी शित यहां पर भी कुछ चेंजेस किये तो कुल्मिला के दूसरी टीम भी काफी जबदस्त और खतरनाक बनी है और आपको एक बात और बता दू कि यहां पर क्याप्टर मैंने एम तारर को बना है और वाइस क् लेकिन कॉप्तान बनाने जाघ रहा हूं टीटल भण कर बना है तो जरूर आप जा सकते हैसर कंप्टन की की हमारी सबसे बड़ी बात वे दोस्तों कि इस बार मैंने जो भी कैप्टन और वाइस क्प्टन से क्ये डोनों की डोनों ऑल राॉंडर है दूस्तों। याने मिलएक यह आपको बैटिंग में भी पोइंक्त दे सकते हैं।ो पिलिंग की यानि डबन पेबल पॉइंट्ट आपको इनकी वजहिसे मिलेंगे। अगर यह सक्सेस हो जाते तो आपके पॉइंट दो गुना और देड़ गुना होने ओले तो जिसके उज़े से आपको ज्यादा से ज्यादा पॉइंट मिल सकते हैं इसलिए इन दोनों को क्याप्टन और वाइस क्याप्टन बनाना काफी फायदे मन रहेगा आप इनकी उज़े तो आपको कुछ ना कुछ आर्निंग अच्छी होगी या फिर एकार टिम मेरी ग्राइन लिग ज़्यादा प्रिफर कीजेगा लेकिन अगर आप दोनों लीग भी लगाते एक ग्राइन लीग और एक स्मॉल लीग भी तो भी कोई प्राब्लेम ने या फिर आप स्मॉल लीग बिल्कुल मतलब अगर लगा नहीं एक की लीग तो स्मॉल लीग मत लगाएगा ऊट लेकिन मैल्टीफल लीग लगाते है तो एक ग्रैन लीग और एक स्मॉल लीग भी ज़रूर लगा सकते हैं तो कुल मिला कि ये बी आच्छी अच्छी बन कर ले एगोश को और एस ख्वाजा को अफकोस थोड़ा रिस्की है क्योंकि एक कॉल राउंडर हमारा अल्रेडी और कम हो जाएगा लेकिन दोस्तों हो सकता है यह ज्यादा अच्छा पर्परमस करें और हमारे लिए काफी फायदे मन सावित हो सकता है क्योंकि आइसा कर काफी क लोगों ने किया होगा तो इसलिए आपको जादा फायदा हो सकता है तो इसलिए दो कीपर के साथ मैं यह जा रहा हूँ एगोश और एस ख्वाजा तो दो कीपर के बाद मेरे पास तीन बल्ले बाद अफकोस लेने ही होते जेड मैं मुदे एम जमवाल को लिए और के पटेल को तो इस तर से तीन अच्छे खासे बैट्समन भी ले लिए लेकिन यहाँ पर आल राउंडर में अफकोस एक कीपर बढ़ाने के हो जैसे तीन बचे थे तो मैंने यहाँ थोड़े हटके लिए यहाँ एम तारर को लिए आय मर्चंट को लिए टी थोबानी को लिए तो इस तीन मतलब एक टीम में मैंने अभी तक दोनों पिछले दोनों टीमों में भी नहीं ले पाया था साथ में नहीं ले पाया था अलग-अलग दोनों टीमों में उन दोनों को तीनों को लिया है मैंने लेकिन साथ में नहीं ले पाया था गेनबाजी की बात करें तो एसकुमार ह तो इसाप से आपको लगानीय तो लगा सकते हैं लेकिन गारंटी के लिए जरूर लगाई क्योंकि काफी बहुतर टीम बनी है अफकोस अगर बात करें के तो यहां पर मैंने थोड़ा पलस पॉइंट भी साबित हो सकता है क्यूंकि अगर सोचे हम कपतान और कपटान वाइस-क्तम हम दा रहरे जो कि कुछ 2-4 परसेंट लोगों में से हम रहेंगे और अगर ये दोनों of course success हो जाते तो हमें grand league जितने में काफी फायदा होगा grand league जित सकते हैं अच्छी खासे आदनिक पक्का कर सकते हैं इनकी वज़े से तो कुल्मिला के team काफी अलग बनी हैं काफी हटके बनी है और काफी बढ़िया बनी है तो इसी लिए grand league के लिए ही suggest करूंगा मैं small league के लिए suggest नहीं करूंगा अगर फिर भी आप small league भी लगाना चाहिए तो मुझे कोई problem नहीं लेकिन काफी बहतर है और grand league के लिए बहतर बनी है तो कुल्मिला के team को भी close करते है और आखिर में यहीं कहूंगा रस्तो अगर आपको लगता है इन तीनो टीम हो पे कुछ changes करने चाहिए या फिर आपको लगता है captain और vice captain सही नहीं है तो आप ज़रू changes कर सकते है लेकिन ज़्यादा changes मत कियेगा एक दो changes करेंगे तो कोई problem न करना ना बुले ताकि ऐसे आप तक पोस्टे रहे और आप अच्छे से करने करते रहे साथ इसाथ अपने टेलीग्राम की लिंग में डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ आप पे जाके उसे जॉइन जरू कर लीजिए ताकि समय पे कुछ भी changes रहते तो आपको बताशो को कि से ड्राप किया गया और आप किसको उनकी जगह पे ले सकते साथ साथ कुछ और भी अपडेट रहते हैं तो वह भी मैं आपको बता सकता हूँ तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू धन्यवाद गुडबाई और टेक केर झाल